इस वीडियो में मैंने 40 क्वेश्चंस के सॉल्यूशन प्रोवाइड करे हैं। सर पेपर कौन सा एसेट एग्जाम है, स्टैंडर्ड कौन सा है, एट्थ स्टैंडर्ड है। मैं तो कह रहा हूँ नाइन्थ और टेंथ वाले कर लें तो भी बड़ी बात है, क्योंकि अच्छे क्वेश्चंस हैं। सर आपने यही क्यों लिया? देखिए हम एक सीरीज चलाते हैं ब्राइट स्टूडेंट क्लास, और वो ब्राइट स्टूडेंट क्लास में जनरली हमारा जो पर्पज़ होता है ना, उनको एक अच्छे क्वेश्चंस का एक्सपो देना होता है। और उस अच्छे क्वेश्चंस में हम पुराने पास्ट ईयर के I M O, N S T S C, N T S C, N S O, उन सब के क्वेश्चन पेपर कराते हैं। तो इस सीरीज में आज हमारा है कि भाई 2022-23 में एक एग्जाम हुआ था, उसके क्वेश्चन के सॉल्यूशन मैंने आपको प्रोवाइड किया गए हैं। सबसे अच्छी बात पता है क्या है, इसके क्वेश्चंस की क्वालिटी मुझे एज ए मैथ्स टीचर बहुत अपीलिंग लगती है। करीब करीब मुझे 18-20 इयर्स होने वाले हैं मैथ्स टीचर को, और मुझे अक्सर ये बहुत अपीलिंग इसलिए लगते हैं कि क्वेश्चंस इनके रिपीट नहीं होते, बहुत अच्छी है। तो मैं अक्सर बच्चों को कहता हूँ कि आप करके तो देखिए, देन डिसाइड कि मैं सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ। चलिए पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन वन से स्टार्ट करते हैं। चलिए, कहता है कि भाई दो ट्रायंगल हैं, which of these two triangle is the sum of the interior angle the greatest? Sum of interior angle is the greatest. देखिए सीधी सी बात है, ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम है ना वो सेम होता है, तो इस केस में सी है वो करेक्ट आंसर है। देखिए स्टार्टिंग बड़ा आसान क्वेश्चन से करिए, कितना बढ़िया वे है स्टार्ट करने का, धीरे धीरे थोड़ा सा इंक्रीज करेगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, which of these are rational numbers. इनको सिंप्लीफाई करके देख लेते हैं। भाई वन इसके नीचे टेन आ जाएगा, और अगर आप यहाँ पे सिंप्लीफाई करोगे तो देखा जाए तो हंड्रेड आ जाएगा। ये कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल कैंसिल हो रहा है। तो अगर आप then ध्यान से देखो तो one one zero upon triple five आया, ठीक है। फर्दर कट करने की जरूरत नहीं, बट ये रेशनल नंबर है, ये भी रेशनल नंबर है क्योंकि इलेवन बाई टेन आएगा, ये भी रेशनल नंबर है। तो इस केस में अगर आपका आंसर सी है बिल्कुल करेक्ट है, ये रेशनल नंबर की डेफिनेशन से रिलेटेड है। थर्ड क्वेश्चन देख लीजिए, कहता है भाई Shahrukh added in one by three में एक नंबर उसने ऐड करा और सिक्स बाई एटीन आया। अच्छा एक बार अगर ध्यान दे तो ये सिक्स बाई एटीन देखा जाए ना तो वन बाई तो थ्री है, तो वन बाई थ्री में क्या ऐड करेगी, वन बाई थ्री आए तो आंसर तो जीरो है। तो what number did he added to one by three, तो इस केस में आंसर है वो भैया ए आ गया। चलिए फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। कहता है कि भैया इसी पैटर्न में अगर हम आगे चलते रहे तो क्या आएगा, which of the which of this will be the part of the pattern.
अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे प्लस का सिक्स हो रहा है, यहाँ पे करा के देखा तो प्लस का सिक्स हो रहा है, यहाँ पे करके देखा तो प्लस का सिक्स हो रहा है। अगर इसी पैटर्न से चलें तो आंसर हमारा जो आ रहा है ना, वो आ रहा है प्लस सिक्स करते जाइए, ठीक है जी। प्लस सिक्स जैसे जैसे करा तो माइनस का फिफ्टी फाइव है ना, वो इसमें आ रहा है, करेक्ट। तो मेरा मानना ये आपको समझ में आया होगा। लास्ट डिजिट से भी पता लग जाता है ये तो। जैसे अगर आप ध्यान दें थ्री सेवन वन फाइव, तो यहाँ से थ्री सेवन वन फाइव, यहाँ से देखो फिर नाइन के बाद में थ्री सेवन वन फाइव, तो ये भी एक तरीका है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, कहता है भाई three different combination without overlapping to form shape, which one will cover the most area. देखिए अगर पेरीमीटर होता तब भी हम बात करते हैं, ये मोस्ट एरिया है तो एरिया तो दोनों ट्रायंगल का सम होगा। तो इस केस में अगर आप देखो all the shape will have the same area, इसमें एरिया पे फर्क नहीं पड़ना चाहिए, तो आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। डन। सिक्स क्वेश्चन देखिए, ये भी इजी है। What is the value of, इसमें तो फोर को वहाँ ट्रांसफर कर दोगे, x by two ten minus four करा और ये सिक्स आ गया, एक्स बाई टू सिक्स आ गया तो एक्स की वैल्यू है वो ट्वेल्व आ जाएगी। ये भी देखिए अच्छा क्वेश्चन था, इजी वाला कहूँगा मैं। सेवन्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कहता है कि भैया इस केस में दो फ्रेंड हैं, ठीक है, अनवर ने one fourth of the coconut from a tree, ठीक है, Sumit plucked one by two of the remaining. अगर मैं टोटल है ना एक्स ले लेता हूं तो अनवर ने कितने लिए, वन बाई फोर, ये देखिए वन बाई फोर एक्स लिख दिया। अच्छा इसने रिमेनिंग देखिए अंडरलाइन भी वो करा है थोड़ा सा हाईलाइट, मतलब वन बाई फोर अगर माइनस कर दोगे तो उसका हाफ लिया है, तो यानी कि सुमित के पास थ्री एक्स बाई एट है। कहता है अनवर के पास तो सिक्स कोकोनट है, तो ये जो मेरी क्वांटिटी है ना, मैं अगर सिक्स के बराबर कर देता हूँ ना तो मेरा आंसर कितना आ रहा है, आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फोर। और कहता है how many coconut Sumit आओ, तो भैया एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ गई, इसमें ट्वेंटी फोर पुट कर दूंगा, एट वन जा एट थ्री जा नाइन, अगर आपका आंसर आता है बिल्कुल ठीक है। डन। एट क्वेश्चन देखते हैं, हमसे कह रहा है ये ग्राफ को पढ़ के आंसर देना है। कहता है which of these closest greatest increase in budget allocation on a year to year. Greatest increase मुझे यहां दोनों में लग रही है, राइट।
और ये अगर मैं देखूँ तो इसमें अप्रोक्स जो है ना ये एट्टी थाउजेंड है, और यहाँ अगर मैं देखूँ तो ये आ रहा है यहाँ पे इलेवन थाउजेंड के आसपास, राइट। तो एटी, वन लाख और टेन थाउजेंड के आसपास आ रहा है। तो वन लाख में और एटी में जो डिफरेंस है ना, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस अगर मैं लूँ तो थर्टी थाउजेंड करोड़ अगर ए ऑप्शन आपका भी आ रहा है बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसी में से नाइन्थ देखते हैं, कहते हैं which year was the percentage of total budget allocated for education is least. Least वाला मुझसे पूछा है और ईयर वाइज पूछा है। तो ये ग्राफ को अगर मैं ठीक से देखूं तो मेरा मानना है कि ये वाला जो है ना वो लिस्ट है, और ये लिस्ट है तो ये कौन से ईयर में है, 2011-12 में है। तो अगर आपका आंसर ए है तो बिल्कुल ठीक है, डन। अब देखते हैं टेंथ वाला, भैया ये भी इजी है। क्या क्वेश्चन है, कहता है कि भैया फाइव, देखो एक ध्यान देना, ये कहता है कि भाई सेम प्राइस थी हर एक बुक की, फाइव बुक्स परचेज करी गई सेवन फिफ्टी में। तो सीधी सी बात है, एक बुक की जो प्राइस है ना वो आप कैसे निकालोगे भैया, सेवन फिफ्टी को फाइव से कर दिया, यानी कि आंसर आपका आ गया one fifty. Two more books of the same day, तो how much for those two books, तो ये टू इंटू थ्री हंड्रेड यानी कि वो करेंगे और हमारा जो आंसर है ना वो आ जाएगा थ्री हंड्रेड। आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन करते हैं। ऐसे क्वेश्चन है ना एनटीएससी एग्जाम में बहुत आते थे, बहुत ही फेमस एग्जाम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहे हैं, एक पैटर्न हमें फाइंड आउट करना है जो पहले वाली में फिगर में, दूसरी तीसरी में सेटिस्फाई करो, वही पैटर्न यहाँ आना चाहिए। तो जो आंसर है वो बता देता हूँ पहले मैं आपको। पैटर्न देखिए क्या है, थ्री का स्क्वायर माइनस वन, यानी कि थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन माइनस वन करेंगे एट आएगा। एट का स्क्वायर माइनस सिक्स में, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है, सिक्स माइनस करेंगे फिफ्टी एट आया। फोर का स्क्वायर माइनस टू, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है और टू माइनस करेंगे तो फोर्टीन आया है। सिमिलरली टेन का स्क्वायर माइनस एट करोगे नाइन्टी टू अगर आपका भी आंसर आया है बिल्कुल ठीक है। चलिए क्वेश्चन ट्वेल्व की तरफ देखते हैं। देखिए क्या क्वेश्चन है, कहता है भाई एक ट्रायंगल है, ये लीजिए ट्रायंगल हमने बना दी और आइसोसेलेस ट्रायंगल है और वन एंगल दे रखा है। देखिए इसने ये नहीं मेंशन करा कि ये इक्वल एंगल है या दूसरा है। तो केस दो बनते हैं इसमें। केस वन क्या बनते हैं, अगर मान लीजिए वर्टिकल एंगल है और ये दोनों साइड बराबर है तो ये एंगल 70 और ये 70 बन सकता है, तो 70 डिग्री भी आ सकता है।
लेकिन अगर केस टू ले लें, भाई केस टू में ज़रूरी नहीं है ये वाला one of equal angle forty हो जाए, भाई दो इक्वल एंगल फोर्टी फोर्टी हो गई तो इस केस में ये एटी हो गया, ये हंड्रेड बन जाएगा। तो देखिए हंड्रेड भी आ सकता है और सेवेंटी भी है और फोर्टी भी है। तो ये कह रहा था which of this could be the measure of another angle in the triangle ये तीनों पॉसिबिलिटी हैं। तो अगर आपका आंसर वन टू थ्री तीनों आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। डन चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। थर्टीन क्वेश्चन इजी है कंपेरेटिवली देखिए बेस अगर सेम होते हैं ना तो आप एग्री कर रहोगे, ये टू प्लस में सिक्स करोगे तो एट की पावर एट आया। और अगर यहाँ पे भी देखोगे तो ये भी सेम बेस है तो एट की पावर एट है तो इसमें डी आंसर आता है। फोर्टीन क्वेश्चन देख लेते हैं। कहता है कि भाई एक फाइव डिजिट नंबर है, फोर डिजिट तो हमें दे ही रखे हैं, ये मिसिंग है, ठीक है। और कहते हैं अगर इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दे तो जो आंसर आता है ना वो एट हंड्रेड प्लस में समथिंग आता है। तो इसमें बड़ा बच्चे घूम जाते हैं। क्वेश्चन कह रहा है विच, ये जो फिल इन the blanks है ना, इसकी जगह पे क्या आएगा कि स्टेटमेंट है वो करेक्ट हो जाए। चलिए मैं सॉल्यूशन समझाता हूँ आपको। सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, आपको ध्यान देना, ये इसको मैंने जो मिसिंग है ना, इसको मैंने y मान लीजिए लीजिए भैया y मान लीजिए। और अगर आप फोर से मल्टीप्लाई है ना, तो मैं दोनों तरफ फोर से डिवाइड करता हूँ, तो ये वाला पूरा भी फोर से डिवाइड हो जाएगा और एट हंड्रेड भी फोर से डिवाइड होगा और y भी फोर से डिवाइड हो गया, ये दोनों कैंसिल हो गया। तो यहाँ से थ्री एट टू फोर ये नंबर बचा, ये टू हंड्रेड आ गया यहाँ से, और यहाँ से y by four, two hundred को ट्रांसपोज कर देता हूँ राइट साइड में, लेफ्ट में आ जाएगा। तो माइनस करेंगे ना तो थ्री एट जीरो ये नंबर आया। अब इस नंबर, मुझे तो y चाहिए ना, तो ये फोर जो डिवाइड में है ना, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री एट जीरो फोर ट्रायंगल और ये फोर। तो देखो ये सी ऑप्शन है ना, ये आपको करेक्ट लग रहा है, सो this is answer. बात बनी। फिफ्टींथ क्वेश्चन देख लेते हैं, ये इजी क्वेश्चन है। फिर तो फिफ्टी परसेंट के, देखो इसको अप्रोक्स में अगर फिफ्टी परसेंट ऑफ वन फिफ्टी के आसपास लो तो सेवेंटी फाइव होगा ना, और ये अप्रोक्स ही तो पूछ रहा है, तो अप्रोक्स का मतलब है भैया सेवेंटी फाइव है ना, वो करेक्ट आंसर है। बात बनी। चलिए, और अगर आप करके भी देख सकते हो इसको, इस तरह से भी करके देखोगे तो जो वैल्यू आएगा ना 66 के आसपास आ रही है, तो वो भी 75 के क्लोज है, तो 75 is the right answer. अब आ जाता है कि 16 देखते हैं, which of these shows how to find, इनमें सब में सारों में मेथड देखते हैं तो ये जो two P equal to fourteen है ना, ये two P equal to fourteen है, तो दोनों तरफ मैंने 11 से मल्टीप्लाई कर दिया और दोनों से मल्टीप्लाई करके ये जो स्टेप है ये बिल्कुल ठीक है। तो आपसे हमसे पूछा गया था कैसे निकालें, सो बी ऑप्शन करेक्ट है।
सेवनटीन देख लेते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। अब देखो इसमें पैरेललोग्राम दे रखी है और पैरेललोग्राम का मतलब बेस इंटू हाइट है, एरिया। और अगर हाइट तो ये भी है, हाइट ये मुझे मिल जाए तो बेस तो हमारा ये काम दे ही देगा। कौन सा काम दे देगा? ये पूरा, ये टू है ना तो ये भी टू होगा। सर क्यों होगा? देखो इसने लिखा हुआ है, अगर आप ध्यान दो कि Q is the mid point of P R, तो पी आर का मिड पॉइंट है तो ये टोटल फोर हो जाएगा। अब एक नई चीज दे रखी है इसने, क्यू आर टी का एरिया सिक्स है, इस ट्रायंगल का एरिया सिक्स है। चलिए सबसे पहले तो एरिया का फार्मूला बताता हूं आपको। अगर आप एग्री कर रहे हो तो एरिया का फार्मूला होता है हाफ बेस इंटू हाइट। ये बेस और ये हाइट लिया, क्यू आर और टी क्यू लिया, टी क्यू जो है ना ये मैंने हाइट ली है, ठीक है, सिक्स के बराबर दे रखी है और ये मुझे टू दे रखा है तो ये टू से टू कैंसिल, तो टी क्यू सिक्स आ गया। अगर ये सिक्स आ गया ना तो अगर ये हाइट हो गया टू और टू ये हो गया फोर, क्या हो गया आपका बेस। तो अगर आप ध्यान दीजिए, देखिए मैं इसको ठीक से कर दूं, यहाँ पे आप नोट करें फोर इंटू सिक्स है ना, ट्वेंटी फोर आपका आंसर अगर आता है तो बिल्कुल ठीक होगा, यानी कि C is the right answer. Done. चलिए नेक्स्ट ले लेते हैं, चलिए एटीन्थ करते हैं। कहता है कि भाई exactly one line of symmetry करने के लिए कितनी शेड करेंगे, तो मेरा आंसर टू है। देखिए कैसे, अगर मैं इसको शेड कर देता हूं, ठीक है, और मैं अगर इसको शेड कर देता हूं, ठीक है, तो अगर आप नोट करें यहां पे जो वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री है ना वही पॉसिबल हुई, ठीक है। अब बोलो सर हॉरिजॉन्टल क्यों नहीं शेड, ये हॉरिजॉन्टल वाली नहीं होगी अभी इस केस में, क्योंकि हॉरिजॉन्टल वाली तब होती ये जब इसका शेडेड पोर्शन नीचे आता। So B is the correct answer. Nineteen question देख लेते हैं क्या क्या हो रहा है। कहता है इस express which of the factor should go in the box, resulting number है ना लार्जेस्ट होना चाहिए। अगर मैं यहां पे नेगेटिव रख देता हूं थोड़ी देर के लिए, वैसे तो सारे ऑप्शन पुट करके देख लीजिए, तो देखिए नेगेटिव अब यहाँ है, नेगेटिव अंदर है और बाहर है, तो ये बन जाएगा five plus one by three और आंसर इसका एलसीएम लोगे, एलसीएम आ गया थ्री, तो फिफ्टीन प्लस में वन सिक्सटीन बाई थ्री आंसर आया, ठीक है। अभी सिक्सटीन बाई थ्री जो है ना और केस में नहीं आएगा, अगर प्लस रखोगे तो भी नहीं आएगा, मल्टीप्लाई रखोगे तो नेगेटिव आ रहा है, डिवाइड रखोगे तो भी नहीं आएगा, तो B is the correct answer. Twenty देख लीजिए, देखिए सिक्स डिजिट का इवन नंबर है, इवन नंबर है और इसने साफ लिखा हुआ है has the digit zero in ones place, तो एक दो तीन चार पांच यहां पे तो जीरो दे रखा है, ठीक है, Which of the could be the factor of a number कहता है अभी इनमें से फैक्टर क्या होता है? जिसके लास्ट में ज़ीरो है ना, उसका इवन नंबर ही फैक्टर हो सकता है। प्राइम नंबर बिल्कुल भी है, टू भी प्राइम नंबर वो भी फैक्टर हो सकता है। मल्टीपल ऑफ़ फाइव बिल्कुल हो सकता है, तीनों पॉसिबल है। अगर आपका आंसर डी है ना तो बिल्कुल करेक्ट है। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
ट्वेंटी फ़र्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। कहते हैं which of the following expression represent fraction of shaded अगर आप भूल गए हो तो बता देता हूँ, फ्रैक्शन शेडेड का निकालने का तरीका था कि जो शेडेड बॉक्स है ना वो होंगे ऊपर और जितने टोटल है ना इक्वल टोटल इक्वल पार्ट्स वो नीचे। तो आप देखो यहाँ पे चार थे, ठीक है, एक इसमें चार में से शेडेड है। अगर सेम वे में यहाँ पे करोगे तो चार बनेंगे, तो ये चार लिख देता हूँ, यहाँ पे करोगे तो भी चार बनेंगे। तो आपने ध्यान दिया चार चार हैं, टोटल तो हो गए हमारे देखा जाए तो ट्वेल्व, ठीक है, और शेडेड है वन, तो वन बाई ट्वेल्व आना चाहिए। वन बाई ट्वेल्व जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह पे आ रहा है। आप बोलोगे सर कहाँ पे, वो आ रहा है बी में। कैसे समझाता हूँ, जब इसको सिंप्लीफाई करोगे ना तो वन बाई थ्री और ये फोर बाई वन है ना, मल्टीप्लाई है तो वन बाई फोर हो जाएगा और वन बाई ट्वेल्व आंसर है। करेक्ट। ज़्यादातर बच्चे इसको सी को कर लेते हैं, सी जो है वो रॉन्ग आंसर है। चलिए क्वेश्चन 22 देखिए। अक्सर बच्चे जल्दी में गलत कराते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग लगा मुझे, पहली बार तो मुझे भी लग रहा था यार ये ठीक होना चाहिए। कहते हैं how much more than six lakh is six point zero zero five lakhs. देखिए सबसे पहले पता है क्या होता है, इन दोनों का डिफरेंस निकालते हैं, यही होता है ना। जब इन दोनों का डिफरेंस निकालते हैं ना तो देखिए इनका डिफरेंस मैंने निकाला, वो आया, दोनों को माइनस कर दिया, भैया देखिए ना माइनस कर दिया तो 0.005 लाख आया ये। और आंसर देखो थाउजेंड में दे रखा है, हंड्रेड में दे रखा है, टेंस में। तो मैं क्या करता हूँ, इसको सबसे पहले कन्वर्ट करता हूँ। सर कैसे कर रहे हो कन्वर्ट, ये जो लाख आया ना इसको मैं थाउजेंड में लेके आता हूँ, एक लाख रखा, ये 0.05 को ऐसे लिख सकता हूँ, ये तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल कर दी, 500, यानी कि अगर आपका आंसर सी है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। मैक्सिमम बच्चे कहते हैं सर डी होगा जो रॉन्ग होगा, वो हंड्रेड होता और वो भी गलत हो जाता है। हंड्रेड जो है ना वो टी एच होता है लास्ट में, यहाँ पे लास्ट में एस है। और ये भैया आपको ध्यान से करना है कि ये लैख में दे रखा है तो ये लैख में नहीं है। क्लियर हुई बात थोड़ा सा। ट्वेंटी थर्ड देखते हैं।
पजल थी ये तो एक बहुत बढ़िया। कहता है भाई एक तीन ग्लासेस हैं 200 ml के, ये लीजिए तीन ग्लास हैं 200 200 2 ml, ठीक है। एक कीरा है ना, कीरा ने फाइव टाइम्स उसमें से पानी पिया, राइट। और कहता है दो कंडीशन फॉलो करी उसने। पहली कंडीशन क्या कह रही है, कहता है वो पानी पिएगी जिसमें सबसे ज्यादा पानी है, और दूसरा कह रहा है अगर मान लीजिए सब में बराबर है ना तो वो उसमें से किसी में से भी ले सकती है। भाई जैसे सब में 200 200 है तो किसी एक में से पी लेगी। दूसरी कंडीशन क्या है कि एक बार में वो सिर्फ आधा पानी पिएगी, राइट। और ये दोनों कंडीशन को फुलफिल करके आंसर बताइए। इसको अंडरलाइन करता हूं पांच बार, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने देखा भाई फर्स्ट टाइम है ना उसने दो टू हंड्रेड टू हंड्रेड था ना, तो इसने इस वाले में से हंड्रेड ले लिया हाफ। देखिए इसने लिखा हुआ है हाफ ही लेगी, भाई तीनों में बराबर था, तीनों में बराबर था तो हंड्रेड, इसमें हंड्रेड बचा तो कंज्यूम कितना करा, हंड्रेड कंज्यूम किया है, ठीक है। अगले वाले में अगर आप ध्यान दोगे ना, देखिए अगले वाला समझाता हूं आपको, पकड़ में आ जाएगा। अब इसमें से सेकंड टाइम जो पानी पीने जाएगी तो दोनों भरे हुए हैं ना इन दोनों में से, तो ये इस वाले में से फिल कर लेगी तो रिमेनिंग बचेगा हंड्रेड और ये वाला हंड्रेड कंज्यूम किया, ठीक है। थर्ड टाइम पानी पीने गया तो सबसे ज्यादा पानी इसमें था, तो इसमें से उसने कंज्यूम कर लिया हंड्रेड और रिमेनिंग कितना बचा हंड्रेड। ये तीन बार कंज्यूम करने के बाद है, हमें कह रहा है फाइव टाइम कंज्यूम किया उसने। फिर आप देखो ये तीनों बराबर हैं तो किसी में से भी पी लेगी बराबर, तो इस वाले में से उसने आधा ड्रिंक करा तो फिफ्टी कंज्यूम किया, फिफ्टी बच गया, तो ये देखिए। फिर आप देखिए इन दोनों में हाईएस्ट है, एक में लिया तो इसमें से फिफ्टी कंज्यूम कर ला तो बचा कितना फिफ्टी। मतलब अगर हमसे पूछा था कितना कंज्यूम किया, फोर हंड्रेड आपका आंसर आया है, बिल्कुल ठीक है। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन देख लेते हैं, ये इजी है। इक्विवेलेंट पूछा है भैया, सबसे पहले इसको सोल्व करो, ये तो फोर एक्स होता है ना, और इसको लिखोगे फाइव एक्स प्लस में पी माइनस का फोर, इन दोनों को करा तो अक्सर मैं मानता हूं कि भैया ये नंबर फ्री का था बच्चों का, तो ए आंसर जो है वो करेक्ट है। ट्वेंटी फिफ्थ देख लीजिए भैया, कहता है कि ये पहले तो ये बताओ रेशियो जो होता है ना उसका मीनिंग होता है कंपैरिजन। कहता है which can not be the, ये नहीं हो सकता भैया। सर ये क्यों नहीं हो सकता? जब रेशियो निकालते हैं ना तो रेशियो की कोई यूनिट नहीं होती। सर क्यों नहीं होती भैया? Two centimetre upon three centimetre करेंगे ना तो ये सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट जाता है, तो रेशियो की यूनिट होती नहीं, तो ये वाला तो होगा नहीं।
ये दोनों पॉसिबल है, फर्स्ट और सेकंड। अगर आपका आंसर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। वैसे भी बताऊं डेसिमल भी रेशियो में नहीं होता, लेकिन लिख सकते हैं हम डेसिमल। अगर इसको लोएस्ट फॉर्म में कर सिंप्लीफाई करोगे तो 2.5 हो जाएगा, फाइव बाई टू, और अगर इसको और सिंप्लीफाई करोगे तो इसको 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर रेशियो फाइव आएगा। लेकिन मैंने एक लाइन बोली आपको कि ये भी कई जगह लिखा होता है, तो ये दोनों करेक्ट हैं। चलिए ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन करते हैं। कहते भाई किशोर बोट टोटल 900 ग्राम के फ्रूट लेके आया और वेट ऑफ बनाना, देखो फ्रूट कौन कौन से है पहले तो देखते हैं कि एक फ्रूट है बनाना, ठीक है, और दूसरा है स्ट्रेबो, स्टा, स्ट्रे, स्ट्रॉबेरी बेरीज, तीसरा है ग्रेप्स, ठीक है। कहता भाई बनाना ही बोट ना टू टाइम है स्ट्रॉबेरी का, ठीक है, और ये 300 ग्राम है। और टोटल ना देखिए पहली चीज आपको ये टोटल दे रखा है 900 ग्राम, तो करना क्या है आपको ना एक लीनियर इक्वेशन बनी, क्या बनी कैसे आपको समझाता हूं कि मैंने इसको x ले लिया, क्यों? क्योंकि बनाना का टू टाइम है, ये लिखा हुआ है banana he bought was two time the strawberries, और 300 ग्राम के ये ग्रेप्स हैं। इन तीनों को मैं ऐड करूंगा और ये 900 के बराबर आएंगे, क्योंकि टोटल जो फ्रूट है ना वो 900 के ग्राम के हैं। इनको जब मैंने सिंप्लीफाई कराना तो ये 2x और x 3x हो गया, ये 300 को यहाँ भेजूंगा, सब्ट्रैक्शन 600 आ गया, x की वैल्यू 200 आई। अगर ये 200 है तो भैया किसकी x की वैल्यू, तो ये 2x 400 हो जाएगा। तो हमसे बनाना का वेट पूछा गया था, तो 400 is the right answer. अगर आपका ये आंसर आता है then correct है। चलिए ट्वेंटी सेवंथ कर लेते हैं, मजेदार क्वेश्चन है। कहते हैं कि भाई एरिया ऑफ शेडेड रीजन बता रही है। देखिए इसका एरिया वन है, इसका भी वन है, इसका भी वन है, सीधा सीधा है भाई, वन एटी यूनिट दे रखी है, ये भी ये वन है ना। मैं अगर इसका एरिया निकालूं ना, इस तीनों ट्रायंगल को जिसको मैंने आउटलाइन करा है, ये हाफ बेस इंटू हाइट होता है, ठीक है। हाफ बेस इंटू हाइट में बेस यहाँ पे हो जाएगा थ्री, ठीक है जी, और हाइट जो है वो वन, तो ये वन पॉइंट फाइव आया, थ्री बाई टू, और तीन यहाँ पे पूरे हैं। एक्चुअल में टोटल दो है ना, वो थ्री में वन पॉइंट फाइव करूंगा तो फोर पॉइंट फाइव आया, लेकिन ये वाला तो खाली है ना, इसको तो माइनस करना पड़ेगा, तो मैक्सिमम 4.5 जा सकता है। तो ये बिटवीन, इसने देखो क्या लिखा हुआ है, बिटवीन 4.5 और 5 नहीं हो सकता, एग्जैक्टली 5 नहीं हो सकता, एग्जैक्टली 4 नहीं हो सकता। तो जो ऑप्शन बचा है ना वो बी बचा है, 4 और 4.5 के बीच में। अच्छा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 28 की तरफ चलते हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
कहता है कि भैया हमें ना ये x निकालना है, ठीक है, और वन और टू का सम 90 है। अगर मैं थोड़ी देर के लिए इसको एक्सटेंड कर लूँ ना, ये मैंने इंक्रीज कर लिया आगे, ट्रायंगल बन गई, इन दोनों का सम 90 है तो भैया ये भी 90 बचा। सर ये क्यों बचा? क्योंकि आपको पता है ना कि तीनों एंगल का सम जो है ना वो 180 होता है। अगर दो का सम 90 होगा तो थर्ड तो 90 बनेगा ही बनेगा। ये 90 है, अगर लीनियर पेयर करूं तो ये 60 हो गया और ये 60 हो गया तो एंगल सम प्रॉपर्टी से ये 30 आएगा, ये 30 आएगा, तो x की वैल्यू 180 में से 30 माइनस करोगे 150 डिग्री आया। अगर आपका आंसर सी है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। डन। 29 कराता हूं। देखिए 29 क्वेश्चन क्या कह रहा है, पजल है ये क्वेश्चन तो कम है। ये लोकर की फोटो दे रखी है, they don't have any locker, top row है ना ये हमारे लिए, ये बिल्कुल इसमें से कोई लोकर नहीं दे रहा। और एक कंडीशन है, कहता है कि ये दोनों फ्रेंड है ना वो एडजेसेंट लोकर चाहिए, एडजेसेंट होते हैं नियर बाई, ठीक है, इधर हॉरिजेंटली और वर्टिकली। तो कहता है how many pairs of locker are available for them, number of pairs निकालने। चलिए आंसर बताता हूं। अगर आप ध्यान दें तो भैया सबसे पहले हॉरिजेंटल बताता हूं, ये तो है नहीं ना, काट दिया। हॉरिजेंटली में ये एक पेयर बना, ये एक पेयर बन सकता है, दो तीन चार, चार तो पेयर हैं और तीन रोज हैं, तो टोटल ट्वेल्व हो गया। ठीक है जी, नेक्स्ट बताता हूं। फिर आप देखोगे वन पेयर ये भी तो हो सकता है, सेकंड पेयर ये भी हो सकता है, तो दो पेयर बनती हैं, लेकिन ऐसी कितनी रोज हैं, आ, कितने कॉलम हैं, one two three four five. ये फाइव है ना वो कॉलम है। अगर फाइव कॉलम है और हर कॉलम में दो पेयर बनते हैं तो यहाँ पे टेन आ गया। Twenty two is the right answer. अगर आपका भी आंसर ट्वेंटी टू बिल्कुल करेक्ट है। डन। अब बात करते हैं थर्टी क्वेश्चन की। वेल, ये काफी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन लगा मुझे, क्योंकि बहुत बच्चों ने मुझे कहा सर ये गलत है, समझाता हूं फिर भी। कहता भाई गार्बेज है ना वो टू टाइम कलेक्शन होता है एक वीक में, करेक्ट, ठीक है। और गार्बेज की जो बिन की हाइट है ना वो 150 है, राइट। भाई ये वैसे कह रहा है कि मान लो जी ये डब्बा है ये 150 सेंटीमीटर का है, ओके। अब ये कहता है कि भाई ये हुआ क्या कि एक पर्टिकुलर वीक है ना वो दो बार की बजाय एक बार ही आया कलेक्शन करने, ठीक है। कहता है which of these best represent the height of the garbage in the bin during that week. भैया अगर सिंपल सी बात करूं कि वीक में ना वो देखा जाए तो सेवन डेज होते हैं और वो दो बार आता है, तो दो बार आता है तो हम मान लेते हैं कि भैया वो क्या करता है साढ़े तीन दिन, साढ़े तीन दिन का मतलब कि मान लीजिए एक तो आता है ये और फिर एक बार आता है ये, अप्रोक्स ले लिया, ठीक है, हर तीसरे दिन आता है।
अब ये कहता है which of the, देखिए ये हाइट है, ये टाइम पीरियड है, ये गार्बेज खाली होगा ना तो एकदम जीरो हो जानी चाहिए उसकी गार्बेज की जो हाइट है। गार्बेज की हाइट का मतलब है कि उसके अंदर जो कचरा है उसकी, बिन की नहीं। तो ये देखा जाए तो यहाँ पे गार्बेज की हाइट धीरे धीरे कम हो रही है यार, लेकिन खाली होता है तो झट से कम होनी चाहिए, तो ये तो हो ही नहीं सकता। ये भी धीरे धीरे कम हो रही हाइट गार्बेज की, ये भी नहीं हो सकता। तो एक्चुअल में ये झट से खाली हो रहा है, तो ये दोनों पॉसिबिलिटी में से हो सकता है, ठीक है। फिर अगले वाला लेने ही नहीं आया। आपने देखा दो दिन में हंड्रेड सेंटीमीटर तक बढ़ गया था ये, यहाँ पे धीरे धीरे, तो अगले दो दिन में हंड्रेड को भी क्रॉस कर जाएगा। सर गार्बेज के बिन तो 150 है, बिन की 150 है तो क्या हो, ये डंप लग जाएगा, ऊपर तक चला जाएगा। तो इस केस में जो आंसर है ना वो होना चाहिए सी। क्यों होना चाहिए सी? क्योंकि ये कह रहा है गार्बेज की जो ये वाली चीज है ये कांस्टेंट थोड़ी हो जाएगी, वो लेने नहीं आएगा तो डंप ऊपर तक चला जाएगा, 150 से ऊपर भर जाएगा। मान लीजिए 100 भरी है तो 100 के बाद में 200 होगी तो 200 के लिए तो ऊपर चला जाएगा। C is the right answer. Done. आगे ले लेते हैं next question,
thirty first question देख लेते हैं। कहते हैं which of this could be in the go in the box above expression. इसको नेगेटिव बनाना है तो मान के चलिए ये चीज पॉजिटिव बनेगी। ये पॉजिटिव कब बनेगी? जब ये जो नंबर है ना इनका सिंप्लीफिकेशन में फाइव बड़ा हो। फाइव बड़ा तो तभी हो सकता है अगर प्लस का साइन जो है वो आए। अगर प्लस का साइन आता है तो देखिए ये प्लस का फाइव हुआ और ये वन हुआ और बाहर वन है तो नेगेटिव आ रहा है। तो यहाँ पे आंसर जो है वो है बी, करेक्ट। चलिए थर्टी टू क्वेश्चन देखते हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। कहते हैं लीस्ट वैल्यू आनी चाहिए, या तो आप इनकी वैल्यू निकाल लीजिए भाई, किसी की पावर जीरो है ना वो तो वन होता है, चाहे कुछ भी हो। ये नेगेटिव है और ओड नंबर होता है तो जो भी हो आंसर आएगा ना वो एक्चुअल में नेगेटिव आएगा, राइट। और ये इवन है तो जो आंसर आएगा ना वो पॉजिटिव आएगा, तो प्लस का सेवन की पावर टेन आएगा। इस केस में जो आंसर आएगा ना वो नेगेटिव आएगा। अब हमारे पास देखा जाए तो लिस्ट वैल्यू में इन दोनों के बीच में कंपैरिजन करना है, तो फोर की पावर सेवन और थ्री की पावर फाइव में ये वाला नंबर है वो बड़ा है और बाहर नेगेटिव लग गया तो लीस्ट वैल्यू है, हम इसकी काउंट करेंगे। तो इस केस में जो आंसर है ना वो मेरा बी हो जाएगा। So this is answer.
आपको वापस बताऊं भाई, माइनस हंड्रेड में और माइनस नाइन्टी में माइनस नाइन्टी बड़ा होगा, लिस्ट वैल्यू तो माइनस हंड्रेड ही होगी। ये तो एग्जाम्पल था, फॉर एग्जाम्पल इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये आएगा। थर्टी थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, देखिए क्या कह रहा है। कहता है भाई दो फ्रेंड है और दोनों फ्रेंड फरहान और कैली, ठीक है, पुराने जिम में जाते हैं, वहां पे ट्वेल्व हंड्रेड पर मंथ देते हैं। नया जिम का ऐड देखा उन्होंने, सिक्स मंथ्स का देखा जाए तो सिक्स थाउजेंड है, तो ये अगर करीब करीब मोटा मोटा देखा जाए तो इसका मतलब वन थाउजेंड रुपीज मांग रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे ट्वेल्व मंथ्स का है ना, यहाँ पे वन थाउजेंड ही है। नए नए जिम की बात कर रहा है ये, और नए जिम में देखो अगर एक साथ बारह महीने का देते हो तो दो महीने एक्स्ट्रा भी मिलते हैं। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। कहता है कि भाई which of this, अगर कैली ने अपना कर पुराने वाला जिम है उसको छोड़ के और ट्वेल्व मंथ वाला पैकेज ले लिया है, तो ये बताइए कि फरहान रिमेन पुराने वाले में है, which of the closest money she compare to Farhan fourteen months का टाइम पीरियड में। तो फोर्टीन मंथ्स में ना सबसे पहली बात है दोनों जिम का निकालते हैं फोर्टीन मंथ्स में। अब कैली ने ना नए वाले जिम को ऑप्ट करा है, ठीक है, नए वाले जिम में ना ट्वेल्व मंथ के साथ में टू मंथ एक्स्ट्रा है, तो फोर्टीन मंथ का सिर्फ ट्वेल्व थाउजेंड पे करा। फरहान जो ओल्ड जिम में काम कर रहा था उसने क्या करा है, पर मंथ है ना वो ट्वेल्व हंड्रेड है, तो फोर्टीन मंथ का कितना दिया, one six eight double zero. दोनों का डिफरेंस निकाला फोर्टी एट हंड्रेड। अगर आपका आंसर डी आता है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए इसी से रिलेटेड थर्टी फोर क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहे हैं। कहते हैं Farhan decided to join, six month का है वो फरहान ने डिसाइड कर लिया, और which of this could be percentage, कितनी परसेंटेज सेविंग हुई और when compare to old. छह महीने जो है उसने पुराने मंथ में का पुराने जिम में गया, छह महीने नए में, तो उन दोनों के बीच में परसेंटेज सेविंग निकालनी है। बिल्कुल ठीक है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। देखिए मैं आपको समझा दूं, पहले तो आपको परसेंटेज का फार्मूला पता होना चाहिए। ये फार्मूला होता है, अगर आप भूल गए हो तो चेंज परसेंटेज का फार्मूला ये होता है। तो सबसे पहले मैंने पुराने वाले में छह महीने का उसने कितना पे करा, seventy two hundred, twelve hundred into नए वाले जिम में उसने कितना करा, सिक्स मंथ का उसने पे करा है सिक्स थाउजेंड रुपीज। अब इन दोनों का डिफरेंस निकाला तो दोनों का डिफरेंस ट्वेल्व हंड्रेड है। इस फार्मूले में मैंने रखा डिफरेंस अपॉन ओरिजिनल। देखिए यहाँ पे ओरिजिनल सेवेंटी टू हंड्रेड लोगे, इन दोनों जीरो को दोनों जीरो से कैंसिल करोगे, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व सिक्स जा, हंड्रेड बाई जो सिक्स है ना वो देखा जाए तो सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन के बराबर होता है। इसका आंसर बी है। आपको अगर ये चेंज परसेंटेज का फार्मूला पता है तो सारा आप आसानी से कैलकुलेट कर लोगे। डन। थर्टी फिफ्थ देख लेते हैं। वेल, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन कहूंगा मैं इसको।
कहता है भाई sum of all number minus ninety से फ्रॉम में बाउंड्री काउंट करते हैं, ध्यान में रखना, यानी कि माइनस नाइन्टी से लेके और माइनस एटी नाइन और इस तरह से करा है कि माइनस एटी तक इनका सम पी है, ठीक है। कहता है find the sum of integer minus eighty से, अच्छा प्लस नाइन्टी, ये ध्यान दिया आपने कुछ, इसका निकालना है, बिल्कुल ठीक है। देखिए मैं आपको बताता हूं सीधी से, हमें निकालना है ना और दे रखा है उनमें फर्क देते हैं। कहता है जो P है ना, देखिए ये P, ये इसका सम दे रखा है माइनस नाइन्टी माइनस एटी। आप बोलो सर सम दे रखा है फिर भी क्यों करो माइनस, क्योंकि नेगेटिव इंटीजर को ऐड करते हैं ना तो नेगेटिव ही आंसर आता है। इसकी नोटेशन P के बराबर है। निकालना है माइनस एटी से प्लस नाइन्टी, माइनस एटी शुरू करा उल्टा minus seventy nine minus seventy eight, तो अगर आप नोट करो यहां तक तो नेगेटिव है माइनस वन, ठीक है। फिर वन से लेके अगर मैं ले लेता हूं एटी, ये पॉजिटिव है। अगर आप ध्यान दो तो ये दोनों तो स्ट्राइक ऑफ हो जाएंगे ना, जीरो हो जाएगा। तो सम तो देखा जाए तो 81 से स्टार्ट हुआ है, 81, 82, 80, 90। और इस नोटेशन में अगर मैं बाहर माइनस बाहर ले लेता हूं तो अंदर सारे के सारे पॉजिटिव बन जाएंगे, और वो पॉजिटिव जो है ना वो अगर आप देखो तो वो तो P के बराबर दे रखा है, तो ये माइनस पी बन जाएगा। और ये ही चीज तो मुझे निकालनी थी, तो ये चीज माइनस पी के बराबर होगा। अगर आपका ऑप्शन ए है बिल्कुल करेक्ट है। I hope आपको मैं समझा पाया हूं। 36 क्वेश्चन देखिए, ब्यूटीफुल वन, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट मानता हूं सब में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट में। क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहे हैं। कहते हैं भाई length of the curve M N, ये हमें लेंथ है ना ये दे रखी है, ध्यान दीजिए ये हमें 3 दे रखी है, ठीक है, और इसको कट कर दिया है और सरकमफ्रेंस भी दे रखी है 18, हमें एम ओ एन 60 दे रखा है। अगर मैं देखूं ना तो ये लेंथ इसने जो डोटेड कर रहा हूं ना ये कट कर दी है, एग्री, और ये 3 सेंटीमीटर थी। हमसे कहता है पेरीमीटर निकालो, सेफ इसका पेरीमीटर, पेरीमीटर होता है बाउंड्री की लेंथ, यहां से चले जिसके ऊपर मैं आउटलाइन कर रहा हूं ना ये वाला, और फिर ये लेंथ लेनी है जिसके ऊपर अभी मैंने करा ये स्ट्रेट लाइन। तो अगर ये 60 है तो भैया ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा। सर क्यों 60 होगा? क्योंकि ये दोनों के दोनों जो है ना ये बराबर होंगे, आइसोसेलेस रेडियस है ये तो, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गई, इक्विलेटरल में तीनों 60 हो गए। तो मुझे ये बताना था कि ये जो एम एन लेंथ है ना ये रेडियस के बराबर आ गई। अब आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इस पूरे सरकमफ्रेंस में से ना ये 3 निकाल दूंगा और ये भैया कोड है ना जो आर के बराबर है ये ऐड कर दूंगा। आंसर बताता हूं कितना है। देखिए इसका आंसर है वो आपका आ जाता है सरकमफ्रेंस पहले तो 18 दे रखी है ना, तो सरकमफ्रेंस 2 पाई आर 18 के बराबर है। यहाँ से आर निकाला तो आर बराबर आया 9 पाई, 9 अपॉन पाई, ठीक है जी। फिर पेरीमीटर में पूरी सरकमफ्रेंस में से नहीं मैंने एल माइनस किया है, एल इसको कह रहा हूं मैं, ये जो है ना जो पोर्शन कट करा है जो 3 के बराबर है, इसमें से ये माइनस कर दिया, और ये एम एन है ना जिसके ऊपर अभी मैं कर रहा हूं, इसको मैंने ऐड कर दिया, तो पूरी सरकमफ्रेंस तो 18 गिवन है, एल थ्री माइनस करना है, एम एन है ना ये रेडियस के बराबर आया है, ये क्यों आया पता लगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में भैया तीनों साइड बराबर होती है, क्योंकि 60 60 60 के बराबर आ गया ना। ये 15 है और ये आर है, आर की वैल्यू मैंने यहां से एन अपॉन पाई निकाला है। अगर आपका आंसर बी आया है बिल्कुल करेक्ट है आंसर आपका। डन। 37 ले लेते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि भैया अगर इसमें 5 स्टिक है, ठीक है, अगले वाले में फिगर में 10 होगी, 2 हो गया ना, फिर 15 होगी, तो ये कहता है एक में 5 है, then 15 है, then, uh, 10, 5 5 का गैप है। कहता है एन वाली फिगर में क्या होगा, तो अगर आप देखो ये तो 5 इंटू वन है, पहली फिगर में 5 है, ये 5 इंटू टू है, सेकंड फिगर में को 5 से मल्टीप्लाई कर रखा है, थर्ड फिगर में भी 3 से, तो अगर एन चाहिए तो 5 इंटू एन हो जाएगा। तो अगर आपका आंसर 5n आ रहा है बिल्कुल करेक्ट है, नंबर ऑफ स्टिक्स है ना वो 5n के हिसाब से होंगे इसमें। डन। 38 क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही बढ़िया अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन है। Which of these could be, कहता है प्रोडक्ट दे रखा है दोनों का, इस ये दोनों का प्रोडक्ट 0.24 है। कहता है कि भैया और दोनों लेस देन 1 है दोनों नंबर, ध्यान रखना। कहता है ये बताइए कि इनमें से कौन कौन सा what could be the one of, क्या नंबर हो सकता है। इसके साथ में अगर एक नंबर चाहिए मुझे जो 0.24 प्रोडक्ट दे, तो वो तो अवेलेबल है 0.8, ठीक है। लेकिन इसके साथ में अगर 0.24 चाहिए ना तो मुझे यहां पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 2, तो ये तो 2 हो नहीं सकता क्योंकि लेस देन 1 नहीं है, तो ये है नहीं, और 0.1 है वो लेस देन 1 है, तो बिना आगे जाए ए ऑप्शन जो है ना वो मेरा करेक्ट आंसर होगा। डन। थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि भाई दो, दो ट्रायंगल हैं, triangle P and Q, 3 और 4, ट्रायंगल पी है ना उसकी जो लेंथ है वो है 3 और 4, और ट्रायंगल क्यू जो है ना उसकी है 3 और 5, ठीक है। कहते हैं which, uh, which of this could be the length of the third side, ये थर्ड साइड हमें पता करनी है दोनों की, ठीक है। एक तरीका है मेरे पास, अगर आपने पढ़ा होगा कि सम ऑफ टू साइड जो होता है ना किसी भी ट्रायंगल में वो थर्ड साइड से ग्रेटर होता है, बराबर भी नहीं होता।
तो अगर मैं टू ले लेता हूँ थोड़ी देर के लिए तो टू और थ्री को मैं ऐड करूँगा तो टू और थ्री को ऐड करने पर एक्चुअल में ये तो ट्रायंगल बन जाएगी ये वाली तो, लेकिन यहाँ नहीं बनेगी, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। सिक्स अगर मैं ले लेता हूँ थोड़ी देर के लिए, मान लीजिए सिक्स मैंने रख ली दोनों में, सिक्स रखने में बिल्कुल ठीक है, दोनों साइड का सम करके दो दोनों छोटी साइड को पकड़ो, इनका सम थर्ड से ग्रेटर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, इनका सम ग्रेटर आ रहा है, तो इस केस में सिक्स वाला आंसर करेक्ट होगा। सर सेवन क्यों गलत होगा? सेवन इन दोनों के बराबर आ जाएगा। और टू क्यों गलत होगा? टू लेंगे तो दोनों साइड का सम है ना वो थर्ड से ग्रेटर, इस कंडीशन को फुलफिल नहीं करेगा। Done. Fortieth question I think मेरा फेवरेट है, सबसे ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, आप पढ़ लीजिए, पढ़ लिया। कहते हैं एक लिफ्ट है ना, वो भैया इवन जो है ना उसी पे रुकती है, फर्स्ट फ्लोर पे नहीं रुकती है, सेकंड पे नहीं रुकती है। आपने ध्यान दिया, ग्राउंड फ्लोर से स्टार्ट हुआ मान लीजिए, राइट, वो रुकती है वन टू थ्री फोर। अगर मैं ये लूं तो ये कहती है सिर्फ इवन पे रुकेगी और भैया फोर पे रुकेगी और सिक्स पे रुकेगी, इस तरह से है। एक आदमी का ऑफिस है ना, वो भैया थर्ड फ्लोर पे है, देखो इसने लिखा हुआ है थर्ड फ्लोर पे, मेन मुद्दा है यहां जाना है उसको। डन। कहता है ये बताइए what is the time, shortest time in which Nishant can go to his office from the ground floor और return to the ground floor. ठीक है, दो तरीके हैं, यहां से गया तो ये कह रहा है पांच सेकंड लगेंगे, यहां से गया यहां तो पांच सेकंड लगेंगे, और नीचे उतरेगा सीढ़ियों से, तो सीढ़ियों से उतरने का जो टाइम है ना डाउन वाला वो ट्वेंटी है। तो एक ऑप्शन कितना हो गया फाइव प्लस फाइव और ये हो गया five plus five plus twenty, यानी कि ऑफिस पहुंच गया ये थर्टी में, बिल्कुल ठीक है। अब देखते हैं ऑफिस से वापस कैसे आता है। वापस आने का तरीका है कि यहां से ये आया तो भैया डाउन हुआ ये ट्वेंटी में, और फिर उसने लिफ्ट ले ली फाइव आया तो डाउन होने का ट्वेंटी फाइव है, तो ये फिफ्टी फाइव है वो आंसर होगा अकॉर्डिंग टू मी। आप दूसरा ऑप्शन करके देख लिए, ज्यादा टाइम ही आ रहा है, fifty five is the correct answer. Clear हुई बात? With this our this solution video is over. Thank you very much.